देखिए क्वेश्चन में क्या कहता है इसमें, हालांकि ध्यान से देखिएगा, कहता है determine the residential status in case given below. नीचे कुछ केसेस गिवन है, तो पहला है फॉरेन कंपनी, तो कंपनी का तो नहीं करा अभी हमने। दूसरा ये वाली बात कर रहे हैं Y H U F, a Hindu undivided family, एक हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली है, हुज कर्ता वाई, जिसका कर्ता कौन है, अब समझ में आ रहा होगा कर्ता की मैं किसकी बात कर रहा हूं, is a person Indian origin, वो इंडियन ओरिजिन है, ठीक है भाई। अब देखो इंडियन ओरिजिन में आपके दिमाग में क्लिक होगा एक सौ बयासी दिन, तो यहां पे बेसिक वाली तो बात ही नहीं आएगी, ठीक है ना। Indian origin Y has been visit India hundred days every year, हर साल आता है सिंस दो हज़ार दस ग्यारह से। The family business is control by a team of professional in India under the guidance of Y. कहां से कंट्रोल हो रहा है? तो सर सबसे पहले तो बेसिक कंडीशन के हटा के तो इसका स्टेटस आर वाला तो हो गया कंप्लीट, है ना। ये अब एडिशनल चेक करना है। एडिशनल सात सालों में कितने दिन, सात सौ, और बाकी दो बार रेजिडेंट। तो अब हर साल अगर सौ दिनों के लिए आ रहा है तो आप समझ सकते हो सात साल में तो सात सौ तीस दिन हो ही नहीं सकता। अब समझिए बात को, ये कब से आ रहा है, देखिए मैं आपके सामने लिख देता हूं। आपने कहा कि ये आ रहा है कब से, दो हज़ार दस और ग्यारह, तो दस ग्यारह में आया, ग्यारह बारह में आया, बारह तेरह में आया, तेरह चौदह में आया, चौदह पंद्रह में आया, पंद्रह सोलह में आया, इसके बाद सत्रह अठारह, अठारह उन्नीस, उन्नीस बीस, बीस इक्कीस। और आप ध्यान से देखें तो हमारा जो है ये कब के लिए निकालना है, असेसमेंट ईयर इक्कीस बाईस, मतलब बीस इक्कीस, क्या सोलह सत्रह रह गया, चलो सोलह सत्रह। अब हर साल सौ दिन के लिए आप खुद अंदाजा लगाओ, यहां भी सौ, वैसे अपेरेंटली दिख रहा है, ये सिर्फ मैं क्या कर रहा हूं आपको एक करके दिखा रहा हूं। तो सर इस साल का तो हमें कुछ चेक ही नहीं करना, पिछले देखते हैं, क्योंकि इस साल में तो वो आर हो ही चुका है, है ना। पिछला चेक करेंगे तो पहले दो बार रेजिडेंट, तो दो बार रेजिडेंट अगर बात करूं तो करंट ईयर के अंदर इंडियन ओरिजिन है। अब इसके ऊपर एक सौ बयासी दिन वाला लग जाएगा, क्योंकि दो बार रेजिडेंट चेक करने के लिए तो, तो इंडिविजुअल वाला ही बेसिक कंडीशन अप्लाई होगा।
समझे बात? क्योंकि इंडिविजुअल हम करता की कर रहे हैं तो दो बार रेजिडेंट के लिए कौन से वाला अप्लाई होगा? अब ये इंडियन ओरिजिन है तो एक दिन का है, मान लेते हैं एक दिन कर भी देता, दूसरा भी चेक कर लो, तो पिछले सात साल में गिनोगे ना, एक दो तीन आपका चार पाँच छः सात, तो सात सौ ही दिन हो रहे हैं। तो अपेरेंटली आपको क्लियरली दिख रहा है यहाँ पे कि सर बेसिक कंडी मतलब पहले वाला कंडीशन रेजिडेंट तो कर दिया बट एडिशनल कंडीशन सेटिस्फाइड, तो इसका स्टेटस क्या आ जाना चाहिए, एन ओ आर। चलिए इसके आंसर के ऊपर भी ध्यान दे देते हैं। सर सेकंड पॉइंट था, सेकंड था ना, ये रहा सेकंड ऊपर है, ये रहा, हाँ ठीक है। क्या कहता है देख लेते हैं। कहता है the status of Y is residence as controlled and management in hand of team profession in India under the guidance of Y. ठीक है सर, इंडिया से कंट्रोल हो रहा है इसलिए रेजिडेंट हो गया। Visit every year hundred days since 2010-11 the HUF may become ordinary resident. May become ordinary resident का मतलब हो सकता है अगर ये सेटिस्फाई कर दे two additional two condition laid down section ये दे दिया। पहला, he has been stay in India, sorry he has resident in India at least two year out of ten year. ठीक है सर, टू टाइम बोल लो, टू ईयर कह लो, और साथ के साथ 730 दिन आउट ऑफ मतलब सेवन ईयर के अंदर। बट करता Y who is a person Indian origin does not satisfy both condition जो सेक्शन में मेंशन है। आप ये सेक्शन लिखोगे तो कई बार अगर मान लो यहाँ एक गलती से लिख दिया आपने बी की जगह तो आपका सारे नंबर गए। Y H U F is therefore resident but not, और इसको हम क्या बोलते हैं, क्लियर। ये तीसरे पार्ट के लिए, तीसरा पार्ट क्या अभी देख लेंगे, वो तो सिंपल सा समझ में आ गया। हमारा huf का इतना ही काम था इसमें, huf में और ज्यादा कुछ नहीं है, कोई दिमाग नहीं लगाना, बुक के एक दो क्वेश्चन मैं दिखा दूँगा, वो करेंगे आपका क्लियर हो जाएगा। क्लियर। चलिए सर इसके बाद हम आगे देखें, तीसरा क्वेश्चन क्या था, मैंने ध्यान ही नहीं दिया। तीसरा इंडिविजुअल के ऊपर है, ये भी होमवर्क में टिक कर लीजिएगा आप। अब देखना, गौर करना, a citizen of Bangladesh, Bangladesh कहां था? बांग्लादेश हमारा पहले इंडिया का ही पार्ट था ना। A citizen of Bangladesh, his आपका maternal grandfather born in village of near Dhaka 1945, Dhaka में बॉर्न हुआ था। तो सर ढाका भी इंडिया का बांग्ला क्या है, बांग्लादेश की राजधानी है, तो इंडिया का ही पार्ट था वो ढाका भी।
He comes India first time एक में और 4 अक्टूबर को 200 दिन के लिए आ रहा है ये, तो इंडियन ओरिजिन है, 200 दिन के लिए आ रहा है, तो वैसे ही क्या हो गया ये 182 डेज वाली बात तो कंप्लीट कर ही रहा है, तो ये क्या बन जाएगा रेजिडेंट। लेकिन आपको ये मुद्दे की ध्यान रखना है कि अक्टूबर में आया था ये फॉर विजिट 4 अक्टूबर 2020 के अंदर 200 दिन के लिए, और कब आया ये फर्स्ट टाइम। तो इसके आंसर को एक बार देख लेते हैं, वैसे आप करोगे तो डेफिनेटली हो जाएगा। ये पूरी कैलकुलेशन करा तो कितने दिन हो गए इसके अक्टूबर में 170। He person is Indian origin because maternal grandfather was born in undivided India. He will be considered resident only when had been India 182 days. He is therefore non-resident assessment year 21-22। इसने बोल दिया नॉन रेजिडेंट। समझ में आ गई बात क्या कह रहे हैं, क्योंकि सर उसने 182 दिन नहीं किया, बोला हर साल 200 दिन के लिए आता है, लेकिन जिस साल के लिए निकाल रहे हो उस साल तो आपको डेट दिया तो डेट से काउंट कर लोगे ना, उससे पीछे आ रहा था। तो ये सिंपल सी बात थी। अब आ जाते हैं हम क्वेश्चन नंबर 4 कर चुके हैं हम ऑलरेडी शायद, या नहीं किया, टेनिस प्लेयर वाला कर लिया था। क्वेश्चन 5, कुछ बच्चे कह रहे हैं सर क्वेश्चन 9 में डाउट बताओ, चलते हैं 9 पे। 9 कौन सा है जी, इसमें डाउट है? ओके 9 क्वेश्चन कर लेते हैं फिर आगे चलेंगे। अभी तक हम ये चेक कर रहे हैं कि उसका स्टेटस क्या है, अब उसके इनकम की भी कैलकुलेशन की हम बात करेंगे। ये तो आंसर हो गया। चलिए क्वेश्चन है, जिन बच्चों का डाउट है ठीक है, जिन बच्चों का डाउट नहीं है एक बार वो भी देख लेंगे, जितना समझ में आता है पढ़ लेते हैं। कहता है मिस्टर रमेश, नाम से इंडियन लग रहा है, इंडियन सिटीजन इंडिया है, वेंट टू कनाडा, कनाडा चला गया भाई फॉर बिजनेस पर्पस, और बिजनेस भी एम्प्लॉयमेंट के अंदर ही काउंट आ भी सकता है और नहीं भी आ सकता है, इसके लिए नोट देना होगा आपको। एक हो गया नौकरी के लिए आप बाहर जा रहे हो, अब याद होगा शूटिंग वाले में तो वो बाहर गया था, तो अब कुछ एक्टिविटी होते हैं ना जिसके अंदर हो जाता है कंफ्यूजन कि यार ये काम काज के लिए जा रहा है, नौकरी के लिए जा रहा है, किस लिए जा रहा है पता नहीं चल रहा। तो ऐसे सिचुएशन में आपको जो भी जस्टिफाइबल लगता है उसके लिए नोट दो कि हम ये अजम्पशन ले रहे हैं। तो ये इंडिया से बाहर बिजनेस पर्पस तो मैं मान रहा हूं एम्प्लॉयमेंट पर्पस के लिए गया होगा। ये एक एक दो हज़ार सोलह को चला गया था, यानी ये इंडिया छोड़ के चला गया था 1 जनवरी 2016 में, इंडिया से जा चुका है।
और सत्रह अठारह अठारह उन्नीस उन्नीस बीस he was in India hundred days every year. और इन सालों में हर साल ये इंडिया में कितने दिन रहता है? He return to India settle here. वो बोलता है भाई बहुत परेशान हो गया, इंडिया ही चलो वापस। एक एक दो हज़ार इक्कीस में इंडिया आ गया। Determine the residential status for the assessment year twenty twenty one और ट्वेंटी टू। तो अब सबसे पहली बात, हमारा करंट ईयर का जैसे हम बना रहे थे सिनेरियो, वो बना लेते हैं ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। देखिए हमारा करंट ईयर क्या है, सबसे पहले ये जानना जरूरी है। तो सर करंट ईयर हमारा एक चार दो हज़ार बीस को शुरू होने वाला है और ख़त्म कब होने वाला है? इकतीस तीन दो हज़ार इक्कीस को। क्लियर है ये? सर यहाँ शुरू होगा ये और यहाँ पे ख़त्म हो जाएगा हमारा ईयर। अब बात कर लेते हैं वो इंडिया में कब आ जाता है। कहता है कि इन सालों में ही वॉज इन इंडिया सौ दिन। ठीक है भाई, इनसे पिछले सालों में तुम सौ सौ दिन आ रहे हो, कोई बात नहीं है। मुद्दे की बात है इस साल में ये कब आया? एक जनवरी को, ठीक है ना। Every year he return to India कब? ये ये वाला साल कौन सा है जो यहां दिखाने की कोशिश कर रहा है? ये हमारा बीस इक्कीस। और हम भी काम किसके लिए कर रहे हैं? और बीस इक्कीस में आता है ये जनवरी में, एक एक दो हजार इक्कीस। तो सर ये वाला जो दिन है वो कहाँ है? कनाडा में। बाकी ये वाला जो दिन है इंडिया। तो जनवरी में कितने दिन? इकतीस। फेब में ट्वेंटी एट, मार्च में, मार्च में कितने दिन? इकतीस दिन। टोटल कितने हो गए? हाँ, नब्बे दिन हो गए। अब सर कंडीशन होता है कि करंट ईयर के अंदर एक सौ बयासी दिन आपको रहना है, लेकिन अगर आप इससे बच गए तो हम आपके ऊपर लगाएंगे दूसरी कंडीशन जो कि है साठ दिन और तीन सौ पैंसठ दिन। तो सर करंट ईयर में एक सौ बयासी तो नहीं रहा ये। अब चलो दूसरे वाला, क्योंकि ये इंडियन ओरिजिन भी नहीं है, इंडियन सिटीजन बोला है, सिटीजन और ओरिजिन में फर्क है। आप यूएसए से आ जाइए और यहां पे आप आधार कार्ड बनवा लीजिए। अगर मान लेते हैं जो बाइडन यहां पे आधार कार्ड बनवा ले सिटीजन है वो। ओरिजिन में उसके दादा दादी को यहाँ पैदा होना पड़ेगा, जो कि पॉसिबल नहीं है। तो दोनों बातों में फर्क है। तो ये इंडियन सिटीजन है सर, तो इसके ऊपर दूसरा तो चेक कर ही सकते हैं। तो सर इन सालों की बात कर रहे हैं, बीस इक्कीस है, इसके बाद क्या आएगा हमारा, मैं यहां ईयर ऐसे लिख लेता हूं, उन्नीस बीस आएगा, फिर आएगा अठारह उन्नीस, फिर आएगा सत्रह अठारह, और फिर आएगा सोलह सत्रह, फिर आएगा पंद्रह सोलह, फिर आएगा चौदह पंद्रह। मैं दस साल ले लूं ना, क्योंकि एडिशनल कंडीशन भी हो जाएगा, एक दो तीन चार पांच छह, फिर आएगा तेरह चौदह सात। अब ज्यादा लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आप ध्यान से देखना। सर इसके अंदर वो कितने दिन के लिए आया, इसके अंदर कितने दिन के लिए आया, इसके अंदर कितने दिन के लिए आया, कहता है सत्रह अठारह तक ही सौ आया, सोलह में तो सोलह सत्रह तक ठीक है, नहीं कहता है कि एक ये देखो ध्यान दो, कहता है कि यहां पे कनाडा चला गया बिजनेस पर्पस के लिए एक एक सोलह में, तो सोलह सत्रह तो यही हो गया, he was never out of India in past, यानी ये जो सोलह सत्रह से पहले ये देख रहे हो ना ये वाले टाइम, इसमें तो सर हमेशा ये तीन सौ पैंसठ दिन कहां था, इंडिया में ही था। तो जो टू आउट ऑफ टेन में तो रेजिडेंट हो रहा है। चलो इसका बात छोड़ दो, यहां तो हो गया, ये तो दस साल भी नहीं हुए, तो additional condition number one complete. Additional condition number two, पिछले सात सालों में कितने दिन, सात सौ, वो भी कर देगा। सोलह सत्रह में देख लेते हैं कितने दिन रहता है सर सोलह सत्रह में। ये चला गया था कब छोड़ के, एक जनवरी सोलह में, और during the past previous year सोलह सत्रह सत्रह, ये थोड़ा सा यहाँ पे एरर है, थोड़ा सा एरर मैं बोलूंगा क्वेश्चन के अंदर है, ये सोलह सत्रह नहीं होना चाहिए, या तो ये होना चाहिए, मैं इसको पंद्रह कर रहा हूं, ठीक है, इस साल को मैंने पंद्रह कर दिया तो सर आपके लिए ये हो गया सौ दिन। क्वेश्चन को समझिएगा। और पंद्रह सोलह में कितने दिन रहेगा वो, क्योंकि एक जनवरी को जा रहा है, वो एक जनवरी को छोड़ के जा रहा है, तो दिसंबर तक भारत में ही है। दिसंबर तक आप अगर डेज या मंथ काउंट करते हो तो नौ महीने हो गए टोटलिटी में। तो नाइन मंथ में मैं मोटा मोटा मान लूं सत्ताईस, दो सौ सत्तर दिन में, एग्जैक्ट नहीं पता चल रहा है क्योंकि मुझे लिखना पड़ेगा, मैंने टेंटेटिव ले लिया सर दो सौ सत्तर दिन से कहीं ज्यादा कम ऊपर नीचे ज्यादा ही होगा। क्यों? एक चार पंद्रह से सोलह, मैंने डेट चेंज कर दिया ना पंद्रह, ये चौदह पंद्रह में आएगा, फिर तो पहले ठीक था वो, पहले ठीक था भाई, गलत नहीं था उसे, ठीक करो इसे।
ठीक है भाई, क्वेश्चन क्वेश्चन में कोई दिक्कत नहीं है। सोलह सत्रह की बात करते हैं। सोलह सत्रह में अब उसने बोल दिया सर सोलह सत्रह जो आएगा ना वो अगला साल आएगा। अब ये जो बात कर रहा है ना ये पंद्रह सोलह की बात कर रहा है, ठीक है, किसकी बात कर रहा है ये? आप देखिए सही से दिन, मेरे से भी गलती हो गई। सोलह है, सोलह के बाद सत्रह थोड़ी पहुँच जाएगा वो, इसके बाद तो अप्रैल आएगा, अप्रैल भी सोलह ही रहेगा, तो पंद्रह सोलह, पंद्रह सोलह में मान लो टेंटेटिवली मान रहा हूँ दो सौ सत्तर दिन तो होगा ही भाई ये। और इस टाइम पे कितने दिन था? तो एक तो कंडीशन बनता है सर आपका करंट ईयर में सिक्सटी डन, पिछले चार सालों में तीन सौ पैंसठ, एक दो तीन चार, तीन सौ पैंसठ हो रहा है, डन, ठीक है, दो चीजें इसने डन कर दिया। इसके बाद हमारा बेसिक कंडीशन जो था, बेसिक कंडीशन तो ओके। अब बात करते हैं एडिशनल कंडीशन का। सर एडिशनल कंडीशन दो बार रेजिडेंट होना चाहिए, तो दो बार तो वैसे ही रेजिडेंट हो गया और यहाँ भी रेजिडेंट ही है, तो additional condition number one done हो गया। अब एडिशनल कंडीशन नंबर टू को चेक किया जाए। एडिशनल कंडीशन नंबर जब टू को चेक किया जाएगा तो कितने सात सौ तीस दिन, तो चार सौ वैसे ही हो रहा है, ये भी डन हो गया। आप देखोगे तो अपेरेंटली जो दिख रहा है आर ओ आर हो गया। अच्छा हाँ, मैंने ध्यान ही नहीं दिया, बच्चे कह रहे हैं सर हमने एम्प्लॉयमेंट के लिए अज्यूम किया है, मेरे दिमाग से भी निकल गया। ये बात समझ में आई? आपने अगर एम्प्लॉयमेंट के लिए अज्यूम किया है तो ये हो जाएगा। अगर आप मान के चल रहे हो कि एम्प्लॉयमेंट नहीं है, ऐसा बिजनेस डीलिंग के लिए जा रहा है, not a part of employment, तब तो ये होगा। लेकिन आप बोल रहे हो सर ये है एम्प्लॉयमेंट, तब ये सीधा सीधा चला जाएगा, क्योंकि बेसिक ही नहीं कर पाया। अगर एम्प्लॉयमेंट मानोगे तो एक्सेप्शन में चला जाएगा, और एक्सेप्शन क्या कहता है आपके लिए? कंडीशन नंबर टू, कौन सा है कंडीशन नंबर, जो कि करंट ईयर में ही कितने दिन हो गया, नब्बे। दोनों तरीके से मैंने आंसर बता दिया, जो अजम्पशन लोगे एग्जाम में लिख के आने पड़ेंगे आपको। यहाँ पे भी आंसर में भी देखिए, लेट फर्स्ट कैलकुलेट डेज, उसने पूरे डेज वगैरह जो हम कैलकुलेट कर रहे थे नाइंटी डेज कर लिया इन्होंने। Are Ramesh fulfil the second condition of the basic condition, जो कि हमने देखा था तीन सौ पैंसठ दिन वाला, इमीडिएटली साठ दिन वाली बात कर रहा है। एडिशनल कंडीशन ऑल्सो सेटिस्फाई कर दिया इसने, कहता है कि ही वॉज रेजिडेंट टू और सात सौ तेईस दिन भी कर दिया। Ramesh fulfil all above the condition, he is ordinary resident. तो इसने किस मान, क्या मान के आंसर लिखा हुआ है सर ये? वो एम्प्लॉयमेंट पर्पस के लिए नहीं किया। अगर आप एम्प्लॉयमेंट पर्पस मानोगे तो आपका जवाब क्या होगा? एनआर हो जाएगा। दोनों जो बच्चे देखो पेपर में दोनों बच्चे अलग-अलग लिखेंगे आंसर, दोनों का सही होगा। अगर अजम्पशन नहीं डाला आपने तो गलत हो जाएगा आपका, यानी अजम्पशन डालना जरूरी। समझ में आई बात आपको? बताइए जो बच्चे लाइव में हैं, किसी की दिक्कत परेशानी समस्या?
सर आ, एक बार एडिशनल कंडीशन नंबर वन बता दीजिए कैसे हुआ। अरे एडिशनल कंडीशन नंबर वन देखो आप, एडिशनल कंडीशन वन क्या कहता है, दो बार रेजिडेंट होना चाहिए। तो दो बार रेजिडेंट के लिए दस साल काउंट करोगे ना यहां से, अब दस साल देखो तो बहुत आगे, तो दस साल में तो मेरे को बाद के यहां की तो छोड़ो, यहां भी आर है वो, यहां भी आर है वो, यहां भी आर है वो, और शायद यहां भी आर ही बन जाएगा, क्योंकि साठ दिन फिर तीन सौ पैंसठ दिन फिर साठ, तो वो पूरा रेजिडेंट हो रहा है। कितनी बार हो जाएगा, दो बार से तो ज्यादा ही हो जाएगा। क्लियर? ठीक है, बात करते हैं residential status के अंदर हमने इंडिविजुअल और huf का ये निकालना तो सीख लिया कि उसका residential status क्या है। अब हम ये सीखेंगे कि उसका इनकम residential status में उसका इनकम कैसे कैलकुलेट किया जाता है। अभी तो उस पर्सन का स्टेटस देखा, income tax वाले ने बुलाया, पहले उसको पूरे कंडीशन वंडीशन लगाया, अब उसके बाद पता चल गया कि भाई तेरा स्टेटस एनआर है, अब तू अपनी इनकम बता, अब बताएंगे तेरे पे कितना टैक्स लगेगा। समझ रहे हो बात को कैसे निकाला जाता है? पहले तो हमने बुलाया और पहले हमने देखा भाई तू कहाँ गया नहीं गया ये बता, अच्छा तेरा स्टेटस हो गया एनओआर, अब तू इनकम बता। तो वो बोलेगा मैंने ये फॉरेन में कमाई, वो बोलेगा मैंने ये इंडिया में कमाए, वो बोलेगा वो मेरा इंटरेस्ट का इनकम है, वो डिविडेंड का इनकम है। उन सभी को जोड़ेंगे, बोलेंगे तू एनओआर है और एनओआर के हिसाब से तेरी ये इनकम पे टैक्सेबल लगेगी। तो अब टोटल इनकम को डिटरमाइन करना हमारा क्या होगा अगला कॉन्सेप्ट, जो कि हम नेक्स्ट क्लास से स्टार्ट करेंगे, क्योंकि उसके अंदर लगेगा टाइम थोड़ा ज्यादा। ठीक है, तो अगला देखोगे तो आप इसी के ऊपर टॉपिक भी है।